Hey guys, what's up? This is me S K and you're watching WRESTLE HUNT. दोस्तों, कल हमें A E W का pay per view Revolution दो हज़ार इक्कीस देखने को मिलने वाला है और उसमें हमें एक डेथ मैच देखने को मिलेगा, यानी कि Kenny Omega versus Jon Moxley का exploding barbed wire death match. और हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर हमें बारबेड वायर डेथ मैच कैसा देखने को मिलने वाला है, इसके क्या रूल्स होंगे और इसका हमें क्या रिजल्ट देखने को मिलने वाला है, कि आखिर हमें Jon Moxley versus Kenny Omega के मैच में कौन जीतता हुआ दिखाई देने वाला है। क्या जॉन मॉक्सले केनी ओमेगा को हराकर न्यू चैंपियन बन जाएंगे या फिर केनी ओमेगा अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लेंगे। सो दोस्तों, हम इस वीडियो में इन सारी थिंग्स के बारे में बात करेंगे। सो वीडियो काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। So let's begin. दोस्तों, हमने A E W के विंटर is coming में Kenny Omega versus Jon Moxley का मैच देखा था A E W world championship के लिए, जिस मैच में केनी ओमेगा ने अपना हील टर्न किया था और जॉन मॉक्सले पर माइक से अटैक कर कर उस मैच को जीत लिया था और वो न्यू चैंपियन बन गए। और दोस्तों, उसके बाद केनी ओमेगा ने जॉन मॉक्सले पर काफी बार अटैक किया और केनी ओमेगा ने जॉन मॉक्सले को exploding barbed wire death match के लिए चैलेंज कर दिया, जिसके बाद जॉन मॉक्सले ने केनी ओमेगा के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया और A E W ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि हमें Kenny Omega versus Jon Moxley का मैच देखने को मिलने वाला है A E W Revolution pay per view में, जो कि एक exploding barbed wire death match होने वाला है। और ये मैच हमें काफी ज्यादा कमाल का और काफी ज्यादा ब्रूटल देखने को मिलेगा। और वहीं पर अभी हाल ही में A E W world champion Kenny Omega ने इस मैच के रूल्स को ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट की जहां पर उन्होंने बताया कि इस मैच में आखिर रूल्स क्या होने वाले हैं। उन्होंने बताया three sides of the rings rope wrapped in barbed wire, यानी कि हमें रिंग की तीन साइड की रोप्स पर बारबेड वायर लिपटी हुई दिखाई देंगी। और उन्होंने बोला contact with the barbed wire triggers explosive on corresponding sides, यानी कि जब भी कोई भी सुपरस्टार्स उन बारबेड वायर से कॉन्टैक्ट करेगा हमें तभी वहां पर कोरस्पॉन्डिंग साइड में वहां पर एक एक्सप्लोसिव देखने को मिलेगा, यानी कि धमाका देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों, ये मैच यहाँ पर काफी ज़्यादा कमाल का हमें देखने को मिलेगा। और उन्होंने ये भी बताया कि रिंग साइड के चारों तरफ फ्लोर पर भी हमें बारबेड वायर देखने को मिलने वाली है और हमें तीस मिनट का काउंटडाउन भी देखने को मिलेगा इस मैच के दौरान। और तीस मिनट के बाद हमें वहां पर एक्सप्लोसिव्स देखने को मिलेंगे, हमें वहां पर काफी सारे धमाके देखने को मिलने वाले हैं। और उन्होंने एक मैप भी तैयार किया है जो आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहां पर हमें जॉन मॉक्सले उन बारबेड वायर में फंसे हुए दिखाई देते हैं। और दोस्तों, यहां पर उन्होंने ये टीज किया है कि वो काफी ज्यादा बुरी हालत करेंगे जॉन मॉक्सले की, वो जॉन मॉक्सले पर काफी ज्यादा टॉर्चर करने वाले हैं। और दोस्तों, आप लोग सभी जानते होंगे कि जॉन मॉक्सले हमें हार्डकोर मैचेस के लिए जाने जाते हैं। जॉन मॉक्सले के हमने काफी सारे हार्डकोर मैचेस देखे हैं पहले भी और A E W के अंदर भी उन्होंने काफी सारे कमाल के मैचेस दिए हैं जो कि काफी ज़्यादा ब्रूटल भी हमें देखने को मिले। और हमें कल जॉन मॉक्सले एक डेथ मैच के अंदर देखने को मिलने वाले हैं, जहां पर जॉन मॉक्सले की परफॉर्मेंस हमें काफी ज्यादा कमाल की देखने को मिलेगी।
और दोस्तों मैं इस मैच के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं और मैं ये देखना चाहता हूं कि हमें केनी ओमेगा और जॉन मॉक्सले इस डेथ मैच में कैसा परफॉर्म करते हुए दिखाई देने वाले हैं। और दोस्तों अगर मैं इस मैच के प्रिडिक्शंस या फिर रिजल्ट की बात करूं तो मुझे लगता है कि कल हमें इस मैच में टाइटल चेंज देखने को नहीं मिलेगा। इस मैच में केनी ओमेगा हमें जॉन मॉक्सले को हराते हुए दिखाई दे सकते हैं और वो अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लेंगे। दोस्तों यहां पर केनी ओमेगा के पास एडवांटेज होगा, जहां पर गुड ब्रदर्स और डॉन कालिस उनके रिंग साइड पर हमें देखने को मिलेंगे, जो कि इस मैच में इंटरफेयर करते हुए दिखाई दे सकते हैं, जिस वजह से हमें जॉन मॉक्सले इस मैच में हारते हुए दिखाई देंगे और केनी ओमेगा इस मैच में जीतकर अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लेंगे। लेकिन दोस्तों हमें इस मैच में शॉकिंग थिंग देखने को मिल सकती है। किसी सुपरस्टार्स का हमें रिटर्न या फिर डेब्यू देखने को मिल सकता है, जो कि हमें इस मैच में केनी ओमेगा या फिर जॉन मॉक्सले इन दोनों में से किसी एक पर अटैक करता हुआ दिखाई दे सकता है। और रूमर्स के अकॉर्डिंग वो कोई और नाम नहीं बल्कि सीएम पंक है। सीएम पंक हमें कल एईडब्ल्यू के अंदर रिवॉल्यूशन पेपर व्यू में अपना डेब्यू करते हुए दिखाई दे सकते हैं, जहां पर वो आकर जॉन मॉक्सले पर अटैक करते हुए दिखाई दे सकते हैं। और दोस्तों अगर हमें ऐसा कुछ देखने को मिलता है सो ये हमें काफी ज्यादा शॉकिंग देखने को मिलेगा और ये काफी सरप्राइजिंग थिंग भी होगी। सो अब देखते हैं कि आखिर हमें कल इस मैच में क्या देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों आप लोग भी कमेंट कर कर जरूर बताना क्या आप लोग इस मैच के लिए एक्साइटेड है या फिर नहीं। और दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कल हमें इस मैच में कौन जीतता हुआ दिखाई देगा, केनी ओमेगा या फिर जॉन मॉक्सले? और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे एक और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।